बेंगलोर फ़िलहाल तो सूखा है, प्यासा है और यहाँ तक कि जो रोज़ की नीड है उसको भी पूरी नहीं कर पा रहा है। उम्मीद भरी नज़रों से आसमान वाले की ओर देख रहा है। मन में पीड़ा लिए हुए दिन रात बेंगलोर के निवासी बस ये प्रार्थना कर रहे हैं कि कुछ बूंदें बरसा दो भगवान इस धरती पर भी, ताकि यहाँ की जो प्यास है वो बुझ सके। देखो फ्रेंड्स, आपको याद होगा कि संयुक्त राष्ट्र के एक पूर्व महासचिव थे, उनका नाम था बतरस बतरस घाली। उन्होंने कहा था, लगभग तीस साल पहले की बात है, जब उन्होंने कहा था कि जो इस धरती पर तीसरा विश्व युद्ध होगा उसकी वजह क्या होगी, तो वो Water Crisis होगी। फिलहाल अगर देखें तो उनकी ये जो कहानी है, उन्होंने जो ये बात कही थी, वो कहीं न कहीं कुछ न कुछ सच्चाई लिए हुए ज़रूर है। उन्नीस सौ पंचानवे में वर्ल्ड बैंक के इस्माइल सेराग्लेडिन ने पानी के वैश्विक संकट पर कहा था कि इस शताब्दी में तेल के लिए युद्ध हुआ, लेकिन अगली शताब्दी की लड़ाई पानी के लिए होगी। भारत के पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी ने भी कहा था कि ध्यान रहे कि आग पानी में भी लगती है और कोई आश्चर्य नहीं कि अगला विश्व युद्ध पानी के मसले पर हो। तो दोस्तों, फिलहाल जो कुछ चल रहा है इस पूरी दुनिया में, उसको हम दरकिनार करके कंसंट्रेट करते हैं, अपनी नज़र डालते हैं कर्नाटका की राजधानी बेंगलुरु पर। दोस्तों, बेंगलुरु एक हिल स्टेशन जैसा है। समुद्र तल से इसकी जो कुल ऊंचाई है, अगर हम बात करें तो इसकी कुल ऊंचाई 920 मीटर है। मतलब समुद्र तल से ये 920 मीटर की ऊंचाई पर बसा हुआ है। भारत की जो 98 परसेंट आबादी है वो इससे कम एलिवेशन पर रहती है। देखो दोस्तों, 1961 तक की बात करें, 1961 तक की बात करें तो बेंगलुरु में कुल दो सौ बासठ झीलें थी। मतलब ये था कि 70 परसेंट हिस्से में जो थी वो हरियाली थी, इसीलिए इसे गार्डन और लेक सिटी भी कहा जाता था। लेकिन अब मात्र इक्यासी झीलें ही बची हैं और महज तीन परसेंट हरियाली बची हुई है। बाकी जगह पर क्या है तो बस कंक्रीट के जंगल हैं। कहते हैं कि विकास के नाम पर जो शहरों में डेवलपमेंट के नाम पर जो कुछ भी हो रहा है, उससे पर्यावरण को बहुत ही भीषण क्षति हो रही है और इसका खामियाजा कहीं न कहीं मानवता को ही चुकाना पड़ेगा। अनियंत्रित कंक्रीटाइजेशन कह सकते हैं आप इसे, शहरीकरण शब्द यहाँ पर उचित नहीं होगा क्योंकि ये बहुत ही अनियंत्रित है और तेज़ी से जो ज़मीनें होती हैं उनको कंक्रीट में बदला जा रहा है। पानी जो बरसता है वो सतह तक पहुँच नहीं पाता है, जो पानी है वो ज़मीन के अंदर जा नहीं पाता है और जो तालाब थे, जो पोखरे थे, जो झीलें थी, उनको तेज़ी से पाट पाट कर उस पर भी बहुत सारी चीज़ें बन रही हैं, नई इमारतें बन रही हैं, सरकारी इमारतें बनाई जा रही हैं, प्राइवेट जो सोसाइटीज़ हैं वो खड़ी की जा रही हैं। तो इसका खामियाजा फ़िलहाल अब बेंगलोर तो भुगत ही रहा है।
बंगलौर में अब स्थिति ये बन गई है कि लोगों से कहा जा रहा है कि आप अपने घरों में रहें या वर्क फ्रॉम होम ना करें, घर पर ही रहें, जो कुछ कर सकते हैं घर पर करें। कोचिंग जो है बंद हो चुकी हैं और ये कहा जा रहा है बच्चों से कि आपको ऑनलाइन कोचिंग प्रोवाइड की जाएगी। जो शिक्षक हैं उनसे भी कहा जा रहा है कि आप लोग ऑनलाइन ही पढ़ाएं। या कोरोना से भी भयावह स्थिति बन के सामने आ रही है। स्विमिंग पूल में और पौधों तक में पानी डालने से मना किया जा रहा है कि पौधों तक में आप जो है पानी ना डालें। तो मतलब ये है कि अगर स्विमिंग पूल में किसी ने पानी छोड़ा तो पाँच हज़ार का जुर्माना। बिग बाज़ार हैं, जो वहाँ के होटल हैं, मॉल हैं, रेस्तरां हैं, वहाँ पर लोग जाके नहा रहे हैं क्योंकि घर में पानी नहीं आ रहा है। पानी का जो टैंकर पाँच सौ रुपये में आता था, अब वो दो हज़ार, तीन हज़ार, चार हज़ार रुपये में मिल रहा है। तो देश में तीसरी सबसे बड़ी आबादी वाले शहर बेंगलुरु में जल संकट बहुत ही गहरा हो गया है और लगभग एक दशमलव चार करोड़ लोग इससे प्रभावित हैं। मतलब लगभग 140 करोड़ लोग जो हैं वो भीषण तरीके से प्रभावित हो रहे हैं। देखो दोस्तों, यहाँ पर बात करें तो संस्थाएं जो हैं, हाउसिंग सोसाइटीज हैं, कंपनियां हैं और लोगों ने भी संकट के हिसाब से ढलने और पानी बचाने के उपायों पर काम करना शुरू कर दिया है। और साथ ही साथ यहाँ पर अगर कोई गाड़ी धोता हुआ पाया जा रहा है, पौधों में अगर कोई पानी डाल रहा है तो उस पर भी यहाँ पर पेनाल्टी की जा रही है। और ये भी कहा गया कि बेंगलुरु वाटर सप्लाई बोर्ड ने पीने के पानी का स्विमिंग पूल में इस्तेमाल करने पर बैन लगाया है। बोर्ड ने कहा कि नियम का पालन नहीं किया गया तो पाँच हज़ार रुपये का जुर्माना लगेगा। इससे पहले पीने लायक पानी का इस्तेमाल कार धोने, कपड़े धोने और पौधों में डालने पर भी प्रतिबंध है। न मानने पर भी पाँच हज़ार रुपये का यहाँ पर जो लगाया जा रहा है जुर्माना। तो बेंगलुरु में रोज़ाना करीब 200 करोड़ लीटर पानी की खपत है। इसमें 145 करोड़ लीटर कावेरी नदी से, बाकी करीब 55 करोड़ लीटर ये बोरवेल के जरिए आता है। अब बोरवेल का इस्तेमाल तो बहुत ही भीषण तरीके से होता है, लेकिन बोरवेल के लिए यानी कि जो नीचे का जल है, धरती के नीचे का जल है, उसको बिना रिचार्ज किए, बिना उसको टॉपअप किए यहाँ से केवल जल का दोहन किया जा रहा है और नतीजा आपके सामने है। अब धरती के नीचे का जो वाटर लेवल है वो भी अब ख़त्म हो रहा है। इसका प्रभाव आगे आगे भी पड़ेगा। धरती की जो घूर्णन गति है उस पर भी प्रभाव पड़ सकता है, क्योंकि अगर ये हमारी धरती है तो इसमें जो वाटर लेवल है अगर एक जगह सूख जाएगा तो धरती उधर टिल्ट हो सकती है, ये भी कहा जा रहा है। बेंगलुरु जल निगम ने शहर में दो सौ सत्तावन ड्राई स्पॉट चिन्हित किए हैं जहां पीने के पानी की किल्लत है और इसमें बहुत सारे शहर हैं जो कि आप यहां पर देख रहे हैं। फिलहाल यहां पर कावेरी नदी में क्योंकि वर्षा नहीं हो पाई तो कावेरी नदी में भी अब जो पानी आता था पानी काफ़ी कम हो गया है, तो कावेरी नदी से पानी की सप्लाई भी कम हो गई है और उसी का नतीजा है कि बेंगलुरु में फ़िलहाल तो बहुत ही भयंकर पानी की क्राइसिस देखने को मिल रही है। 93% percent of Bengaluru is concrete jungle says IISc study. How unplanned urbanisation contributed to severe water crisis. तो तिरानवे परसेंट जो फिलहाल ज़मीन है बेंगलुरु की, उस पर तो अब कंक्रीट के जंगल बन चुके हैं। कहने के लिए हम कह सकते हैं बेंगलुरु साइंस सिटी है, बेंगलुरु में बहुत डेवलपमेंट है, ये है वो है, लेकिन यहाँ पर जो स्थिति बन के सामने आ रही है, आपने देखा होगा अभी टाम टाम इंडेक्स आया था, उसमें दुनिया का सबसे ज़्यादा जाम वाला शहर जो था वो तो लंदन बताया गया, लेकिन छठे या सातवें नंबर पर आ रहा था बेंगलुरु। ये गर्व की बात नहीं है, ये वाकई बहुत ही चिंता का विषय है। देखो फ्रेंड्स, यहाँ पर क्या हो रहा है कि आईआईएम बेंगलुरु पानी के दोबारा इस्तेमाल पर काम कर रहा है। तो यहाँ पर यह प्रयोग किया जा रहा है कि जो पानी इस्तेमाल में लाया जा चुका है उसको दोबारा से पानी में बदला जा सके, मतलब फिर से पीने योग्य उसे बदला जा सके। कमज़ोर मानसून की वजह से कावेरी नदी का जो जलस्तर है और बेंगलुरु शहर का ग्राउंड वाटर लगातार गिर रहा है। रोजाना करीब 20 करोड़ लीटर पानी की कमी है। जल निगम के मुताबिक शहर में दस हज़ार नौ सौ पंचानवे बोरवेल हैं, इनमें सैंतीस सौ सूखने की कगार पर हैं और दो हज़ार एक हज़ार दो सौ चौदह पूरी तरह सूख चुके हैं। यहाँ तक कि जो बड़े-बड़े नेता और मंत्री हैं उनके यहाँ भी जो बोरवेल वगैरह हैं वे भी सूख चुके हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि पिछले कुछ दशकों में बेंगलुरु में जो अनप्लान्ड कह सकते हैं इसे, क्योंकि यहाँ पर जो भी प्लानिंग के तहत तो कुछ किया नहीं गया, कंक्रीट की संरचनाएं यानी कि जो भी बिल्डिंग्स बन रही हैं डेवलपमेंट के नाम पर, तो उसमें एक हज़ार पचपन प्रतिशत की तीव्र वृद्धि देखने को मिली है। अब ये आंकड़े वाकई डराते हैं और साथ ही साथ ध्यान किस पर नहीं जा रहा है कि जल प्रसार क्षेत्र में उन्यासी परसेंट की गिरावट, मतलब कि यहाँ पर जो जल प्रसार क्षेत्र था वो घटकर इतना बचा है, बाकी सब खत्म हो गया, पानी का जो सोर्स था वो खत्म हो गया, और जो जंगल था मतलब कंक्रीट का जो जंगल था वो बस इतना छोड़ दीजिए, बाकी सब कंक्रीट में बदल गया है। अब यहाँ से पानी जो है नीचे जा नहीं पा रहा है, तो डेफिनेटली क्या होगा, वाटर लेवल की कमी होगी। अब एक और भी डराने वाला, या यूँ कहिए कि एक बहुत ही लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन यहाँ पर जो उत्पन्न हो रही है वो ये है कि ये कंक्रीट के जंगल जो बन रहे हैं उसके लिए पेड़ों को बहुत ही तीव्र गति से काटा जा रहा है। बेंगलुरु में वर्तमान में देखा जाए तो सात आदमियों पर केवल एक पेड़ बचा हुआ है, मतलब कुछ दिनों के बाद बेंगलुरु में सांस लेना भी मुश्किल होने वाला है और इसके लिए भी आपको कहीं जाना पड़ेगा, सिलेंडर वाला ऑक्सीजन लेके आना पड़ेगा और हर घर में ऑक्सीजन की कमी से डेथ भी होनी स्टार्ट हो जाएगी। आईआईएससी के सेंटर फॉर इकोलॉजिकल साइंसेज के प्रोफेसर टीवी रामचंद्रन के अनुसार जल प्रसार क्षेत्र 1973 में कितना था, 2324 हेक्टेयर था, जो कि अब केवल छह सौ छियानवे हेक्टेयर बचा हुआ है। आप देख रहे होंगे कि कितना तीव्र गति से जो है यहाँ पर और कितनी भयंकर यहाँ पर गिरावट हुई है। जल का जो क्षेत्र था वो कितनी तेजी से कम हो रहा है। 1973 के दौरान बेंगलुरु में पानी की सतह का विस्तार मतलब 2324 हेक्टेयर में था, जो कि 50 सालों में अब घटकर केवल छह सौ छियानवे हेक्टेयर रह गया है।
और साथ ही साथ यहाँ पर भूजल जो यानी कि वाटर ग्राउंड जो है उसमें भी भयंकर कमी आ रही है। शेष जल निकाय में अट्ठानवे परसेंट जो झीलें थी उस पर भी अतिक्रमण हो चुका है। अट्ठानवे परसेंट मतलब झीलें जो है नियर अबाउट ख़त्म हो चुकी हैं। उन्नीस सौ तिहत्तर में IT शहर का निर्मित क्षेत्र केवल आठ परसेंट था और अब ये बढ़कर कितना हो गया है, तिरानवे परसेंट हो गया है। रिमोट सेंसिंग डेटा से पता चलता है कि केवल 1.5 मिलियन पेड़ बेंगलुरु की 9.5 मिलियन की आबादी का समर्थन करते हैं। मतलब आप देख रहे हैं कि एक पेड़ पर सात आदमियों के लिए ऑक्सीजन सप्लाई की जिम्मेदारी है। अब लोग ऑक्सीजन की कमी से भी मरने वाले हैं, बस कुछ दिनों का आप लोग और इंतजार करें। अनियोजित शहरीकरण विशेष रूप से थोड़े समय में प्रदूषण, प्राकृतिक संसाधनों का असमान वितरण, यातायात की भीड़, मलिन बस्तियों का प्रसार, बेरोजगारी, जीवाश्म ईंधन पर बढ़ती निर्भरता और परिधि में अनियंत्रित वृद्धि या फैलाव जैसी गंभीर समस्याएं ये उत्पन्न होंगी इसी वजह से। फिलहाल तो पूरी स्थिति जो बन रही है बेंगलुरु में और साथ ही साथ भारत के बहुत सारे ऐसे शहर जो बहुत ही अनियंत्रित तरीके से बढ़ रहे हैं, निश्चित रूप से उसमें भी ये कंडीशन आने वाली है। 2030 तक कई सारे शहर बेंगलुरु जैसी स्थिति में होंगे। यहाँ पर देखा जाए तो नीति आयोग ने जो अनुमान लगाया है उसके मुताबिक 2030 तक भारत के करीब 10 शहर, जिसमें जयपुर, दिल्ली, बेंगलुरु, गुजरात का गांधीनगर, गुरुग्राम, इंदौर, अमृतसर, लुधियाना, हैदराबाद, चेन्नई, गाजियाबाद, यहाँ पर भी पानी की ऐसी ही दिक्कतें देखने को मिलने वाली हैं। तो फिलहाल दोस्तों यहाँ पर जो कुछ भी चल रहा है वो मानवता के हित में नहीं है। कहा जाता है कि आप डेवलपमेंट करिए, सब कुछ करिए, लेकिन प्रकृति के साथ छेड़छाड़ बिल्कुल भी मत करिए। लगातार पेड़ों का कटना, लगातार जल का एक तरीके से जो आ, मतलब बिना किसी प्लानिंग के उसको उसका जो क्षरण हो रहा है, जो ग्राउंड वाटर है उसमें जो कमी आ रही है, अगर इसको हम समय रहते नहीं चेते तो निश्चित रूप से एक ऐसी महामारी आएगी जो कि जल के कारण उत्पन्न होगी, पूरी मानवता का सर्वस्व इसमें स्वाहा हो सकता है। फिलहाल दोस्तों अब इस सेशन को यहीं पे समाप्त करते हैं। उम्मीद करता हूँ कि मेरा मैसेज आप लोगों तक पहुँच चुका होगा कि जल ही जीवन है और इसके बचाव के लिए और जल क्षेत्र के प्रसार के लिए आप जितना भी कर सकते हैं व्यक्तिगत स्तर पर वो ज़रूर करें। एक एक बूंद किसी के लिए जीवन की एक एक बूंद है, ये आपके लिए भी उतना ही सही है। तो please do like and share और हाँ, लोगों में अवेयरनेस फैलाइए। मैं आप लोगों से निवेदन करता हूँ, प्रार्थना करता हूँ, और प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you.